नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे, बहुत ज़बरदस्त होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे लेवल की चल रही होगी। दोस्तों आज मैं UPSSSC की कुछ भर्तियों को लेकर बहुत ही धमाकेदार खबर आपको इस वीडियो में देने वाला हूं और अधिक समय वेस्ट ना करते हुए सीधा मुद्दे की बात कर लेता हूं। देखिए भैया, सबसे पहली जो खबर है वो है स्टेनो भर्ती 2023 में कुल कितने आवेदन हुए हैं। देखिए दोस्तों, ये है छात्रों के द्वारा डाला गया आरटीआई का रिप्लाई। तो विज्ञापन संख्या है 9 परीक्षा 2023 और इस भर्ती में कुल 25,819 आवेदन हुए हैं। स्टेनो भर्ती को लेकर छात्रों के बार-बार कमेंट आते थे कि सर इस भर्ती का कुछ बताइए, क्या होगा, कितने आवेदन हुए हैं और इसका कट ऑफ कितना जाएगा। देखिए कट ऑफ को लेकर आपको मैंने बता दिया, इसका कट ऑफ ज़्यादा नहीं जाने वाला, बहुत ही कम रहेगा और आवेदन कितने हैं ये आपने देख लिया, ठीक है। और जो भी इसके बारे में अपडेट होगा आपको मैं सबसे पहले बता दूंगा चैनल के माध्यम से। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मंडी के रिजल्ट को लेकर। जी हाँ दोस्तों, 2018 की ये भर्ती है मंडी की और इस भर्ती के परिणाम का इंतज़ार बहुत सारे छात्रों को बहुत लंबे समय से है। तो आपको बताने वाला हूँ इसका रिजल्ट कब तक जारी होगा। तो भैया मंडी के रिजल्ट को लेकर कुछ आज मैंने जानकारी निकालने का प्रयास किया <clears throat> तो जानकारी ये मिली है कि इसके परिणाम पर जनवरी लास्ट में काम शुरू हो जाएगा, ठीक है। जनवरी के लास्ट में यानी कि 25 से 30 जनवरी के बीच में इसके परिणाम पर काम शुरू होने की पूरी पूरी संभावना है और आप पूरी पूरी उम्मीद करिए कि 20 से 25 फरवरी के बीच में आपको रिजल्ट देखने को मिल जाए, ठीक है भैया। जो जानकारी दूंगा बिल्कुल ऑथेंटिक दूंगा, कभी भी आपको भ्रमित नहीं किया जाएगा। 20 से 25 फरवरी के बीच में मंडी वाले अपना रिजल्ट मानकर चलें, ठीक है। कुछ अगर और बदलाव होता है तो आपको सबसे पहले बता दिया जाएगा। दोस्तों अब बात कर लेते हैं vdo के रिजल्ट को लेकर। देखिए vdo के रिजल्ट को लेकर अभी 8-10 दिन पहले एक धरना हुआ था और उस धरने में छात्रों को ये बताया गया था कि आपका जो रिजल्ट है वो 20 जनवरी तक जारी हो जाएगा। और इस धरने के अगले ही दिन मैंने एक वीडियो बनाया था और उस वीडियो में आपको साफ-साफ ये बताया था कि 20 जनवरी तक आपका परिणाम किसी भी हालत में नहीं आने वाला। और मैंने आपसे यही कहा था, आपको याद भी होगा कि आपका जो परिणाम है वो जनवरी लास्ट या फरवरी के प्रथम सप्ताह में जारी कर दिया जाएगा, लेकिन 20 तक आने का कोई भी चांस नहीं है।
अगर आपको याद है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। ठीक है, तो आज भी जानकारी वही है जो मेरी पहले थी कि भैया जनवरी लास्ट या फरवरी के शुरुआत में ही आपका ये परिणाम जारी होगा और ज़्यादा चांस जो है वह वो फरवरी शुरुआत के हैं। ठीक है ना, ये बात मैं बहुत पहले से बोलता आ रहा हूँ। जो अधिक चांस हैं वो फरवरी के प्रथम सप्ताह के हैं। और देखिए, जब आपने इतना वेट कर लिया, आपने साढ़े पाँच साल का वेट कर लिया, तो दस बारह दिन का इंतज़ार और सही या पंद्रह दिन का इंतज़ार और सही। ठीक है, तो <clears throat> फरवरी के प्रथम सप्ताह में ही vdo वाले अपना डीवी का परिणाम मानकर चलें। ठीक है, बीस तक मैंने बताया था नहीं आएगा और आएगा भी नहीं किसी भी हाल में। ठीक है, मेरा काम आपको झूठी खुशी देना नहीं है, जो सत्य खबर है बिल्कुल वही दी जाएगी और जो छात्र मुझसे जुड़े हैं वो बेहतर जानते हैं। ठीक है, तो vdo वालों फरवरी प्रथम सप्ताह में आपको खुशखबरी मिल, मिल जाएगी और आपका जो इंतज़ार है वो समाप्त हो जाएगा। ठीक है, कट ऑफ को लेकर आपको मैंने बता दिया पूरी कहानी क्या है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं वन दरोगा भर्ती के फिजिकल को लेकर। देखिए, वन दरोगा वाले छात्रों को मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि आपका जो फिजिकल है वो फरवरी में कंडक्ट कराया जाएगा। अब इसको लेकर कुछ छात्र ये कह रहे हैं कि सर फरवरी में होगा तो अब तक इसका नोटिस क्यों नहीं आया। देखिए, फरवरी में नोट अगर फिजिकल है तो कोई आवश्यक नहीं है कि आपको नोटिस जनवरी में ही मिले। हो सकता है फिजिकल आपका फरवरी लास्ट में हो और जो आपको नोटिस है वो फरवरी की शुरुआत में मिल जाए। फिलहाल आयोग में बात चल रही है फरवरी की, फरवरी में इसका फिजिकल कराने की। ठीक है, बाकी अगर कुछ और चेंज होता है तो आपको मैं बता दूंगा। बाकी फ़िलहाल आप फरवरी मानकर ही चलें। अब दोस्तों बात कर लेते हैं JE 18 के रिजल्ट को लेकर और ASO के रिजल्ट को लेकर। देखिए, JE 18 का जो रिजल्ट है ये आप मानकर चलें 15 फरवरी तक। ठीक है, जनवरी में कोई चांस नहीं है, पहले बोला था आज ही बोल रहा हूँ। और जो ASO का रिजल्ट है वो आप मानकर चलें 15 से 20 फरवरी तक। ठीक है, ये दोनों परिणाम आपके JE 18 का और ASO का दोनों ही फाइनल रिजल्ट हैं और ये दोनों आपको फरवरी में देखने को मिल जाएंगे। ठीक है दोस्तों, अब भैया बात कर लेते हैं PET 2023 के परिणाम को लेकर। देखिए, PET 2023 का जो रिजल्ट है ये आपको 10 फरवरी तक देखने को मिल जाएगा। ठीक है, और <clears throat> रही बात PET 2023 के द्वारा आने वाली LOWER PCS की भर्ती को लेकर। देखिए, LOWER PCS की भर्ती का इंतज़ार बहुत सारे छात्रों को बहुत लंबे समय से है। हालांकि ये भर्ती PET 2022 से आनी थी, लेकिन शासन ने इसका आदेश नहीं दिया, यानी कि शासन ने इसको परमिशन नहीं दी, इसलिए अब ये भर्ती PET 2023 से आएगी। और पूरी पूरी उम्मीद है कि जैसे ही PET 2023 का रिजल्ट आता है तो चुनावों के बाद, चुनाव के बाद जो दूसरा या तीसरा विज्ञापन होगा या पहला भी हो सकता है, वो LOWER PCS का ही होगा। ठीक है, बाकी अगर कुछ जानकारी और मिलेगी तो आपको दे दूंगा मैं। बाकी फ़िलहाल ये मानकर चलिए पहला दूसरा विज्ञापन LOWER PCS का होने की प्रबल संभावना है। ठीक है, बात दोस्तों कर लेते हैं VPO 1468 की मुख्य परीक्षा को लेकर। जून 2023 में इसका आवेदन हुआ था और भैया अब आ गया जनवरी चल रहा है, जनवरी भी जाने वाला है, लगभग आठ महीने का समय हो चुका है, अभी तक इसका मुख्य परीक्षा नहीं हुआ। तो आपको बता दूं इसकी मुख्य परीक्षा कब तक होगी। <clears throat> देखिए इसकी जो मुख्य परीक्षा है, आपको मैंने पहले बोला था, आज ही बोल रहा हूँ कि चुनाव के बाद, <clears throat> लोकसभा चुनाव के बाद ही आप इसकी मुख्य परीक्षा को मानकर चलें। मैंने आपसे पहले मई बोला हुआ है, तो मई ही आप मानकर चलें कि मई में आपका VPO मुख्य परीक्षा हो जाएगा। ठीक है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मुख्य सेविका भर्ती के रिजल्ट को लेकर। देखिए मुख्य सेविका का जो रिजल्ट है वो आपको फरवरी लास्ट तक ही देखने को मिलेगा, उससे पहले कोई भी चांस नहीं है। ठीक है। और जो इसकी रिवाइज्ड की है वो आपको जल्द देखने को मिलने वाली है। ठीक है, 10 से 12 दिन के अंदर आपको इसकी रिवाइज्ड की देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों ये हो गया आज का वीडियो, और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद जय भारत। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, और अगर वीडियो पसंद आई हो तो अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।